नमस्कार घमासान.com के special segment आज की कविता में आपका स्वागत है। मैं आपको सुनाती हूँ एक प्यारी सी कविता जो आपको कई अर्थ समझा जाए। अर्वे दप जाना बुरा तो है। जुग्नूों की लो में पड़ना, मुठ्यां भीच कर बस वक्त निकाल लेना बुरा तो है। सबसे खतनाक नहीं होता। सबसे खतनाक होता है मुर्दा शांती से भर जाना, तड़का ना होना, सब कुछ सहन कर जाना, घर से निकलना, काम पर और काम से लोट कर घर आना, सबसे खतनाक होता है हमारे सपनों का मर जाना, सबसे खतनाक वो घड़ी होती है आपकी कलाये पर चलती हुई भी जो आपकी जिसकी नजर दुनिया को मुहबत से चूमना भूल जाती है और जो एक घटिया दोहराओ के क्रम में हो जाती है। सबसे खतनाक वो गीध होता है जो मरसिय की तरह पढ़ा जाता है। आतंकित लोगों के दर्वाजे पर गुंडों की तरह अकड़ता है। सबसे खतनाक तो वो चांद होता है जो हर हत्याकांड के बाद विरान हुए आंगन में चड़ता है लेकिन आपकी आखों में मिर्चों की तरह नहीं बढ़ता है। सबसे खतनाक वो दिशा होती है जिसमें आत्मा का सूरज ढूप जाए और जिसकी मुर्दा धूप का कोई टुकड़ा आपके जिसम के पूरव में चुप जाए। मेहनत की लूट सबसे खतरनाक नहीं होती, पुलिस की मार सबसे खतरनाक नहीं होती, कदारी और लोब की मुठी सबसे खतरनाक नहीं होती